मैं डॉक्टर जी के द्विवेदी, सहायक आचार्य शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज के ऑनलाइन क्लासेस में अपने सभी शिक्षार्थियों का स्वागत करता हूँ। आज का मेरा ये वीडियो लेक्चर या क्लास एमए EDUCATION के शिक्षार्थियों के लिए लाभप्रद होगा, क्योंकि यह इनके सिलेबस से संबंधित है। शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत इकाई दो में आज मैं आपको शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रमुख विधियां विषय पर चर्चा करूंगा। शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी हैं, इस पर सविस्तार इस लेक्चर के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। जैसा कि आपको विदित ही है, शिक्षा व्यवस्था सदियों से किसी न किसी विधि का अनुसरण करती चली आ रही है। विषय वस्तु की प्रासंगिकता को दृष्टिगत रखते हुए शिक्षाविदों ने मनोविज्ञान के अध्ययन हेतु कुछ निश्चित विधियों के प्रयोग पर जोर दिया। समय के साथ मनोविज्ञान में अध्ययन हेतु विभिन्न प्रकार की विधियों का विकास हुआ वह इनका अधिकाधिक प्रयोग होने लगा। शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन के लिए जो प्रमुख विधियां हैं उसके संदर्भ में अब चर्चा करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन हेतु शिक्षा मनोविज्ञान के निमित्त जिन प्रमुख विधियों की व्यवस्था की गई है, आज हम उस पर चर्चा करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान में प्राचीन काल से कई प्रकार की विधियों का प्रयोग होता चला आ रहा है, पर वर्तमान में जिन विधियों का प्रयोग हो रहा है उनमें से कुछ इस प्रकार हैं। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रमुख विधियों के अंतर्गत अंतर्दर्शन विधि, बहिर्दर्शन विधि, जीवन इतिहास विधि, विकासात्मक विधि, मनोविश्लेषणात्मक विधि, नैदानिक विधि, सर्वेक्षण विधि एवं प्रयोगात्मक विधि आते हैं।
शिक्षा मनोविज्ञान में प्रयोग की जाने वाली विधियों के संबंध में स्किनर महोदय ने कहा, शिक्षा मनोविज्ञान अपने आंकड़े एकत्रित करने और वर्गीकृत करने में विज्ञान की विधियों और उपकरणों का प्रयोग करता है। शिक्षा मनोविज्ञान के जो प्रमुख बिंदु अभी मेरे द्वारा बताए गए, अब उस पर मेरे माध्यम से वन बाय वन चर्चा की जाएगी। उस कड़ी में सर्वप्रथम मैं अंतर्दर्शन विधि के संबंध में चर्चा करूंगा। इस विधि का प्रयोग प्राचीन काल में सर्वाधिक किया जाता था। इस विधि में वैज्ञानिकता का अभाव है, जिसके कारण इसका प्रयोग नहीं किया जाता। इस विधि का प्रतिपादन विलियम वुंट तथा उनके शिष्य टिचनर ने किया था। अंतर्दर्शन का अर्थ कुछ इस प्रकार से समझा जा सकता है। अपने अंदर देखना, अपने अंदर देखना ही अंतर्दर्शन है। इसको भली भांति समझने के लिए टिचनर महोदय ने कहा, अपने आत्मा में देखना अंतर्दर्शन है। एंजिल के अनुसार अंतःप्रेक्षण ही अंतःदर्शन है। अंतःदर्शन के अंतर्गत हम अपनी मानसिक क्रियाओं एवं प्रक्रियाओं को देखने व समझने का प्रयास करते हैं। इस अंतर्दर्शन विधि की क्या विशेषताएं हो सकती हैं, इस पर अब मैं चर्चा करूंगा। तो विशेषता के रूप में इसकी प्रथम विशेषता, अंतर्दर्शन विधि के द्वारा व्यक्ति स्वतः ही व्यवहार का अवलोकन एवं मूल्यांकन करता है। दूसरी विशेषता के रूप में इस विधि में बिना किसी व्यय के अध्ययन किया जा सकता है। अगली विशेषता, इसमें किसी विशेष प्रकार के उपकरण की आवश्यकता नहीं होती। यह अत्यंत सरल एवं सुलभ विधि है। इस विधि में प्रयोगशाला की आवश्यकता नहीं होती है। अंतर्दर्शन विधि की सीमाएं। इस विधि के अंतर्गत व्यक्ति अपने व्यवहार का अवलोकन स्वयं ही करता है। इस विधि का प्रयोग शिशुओं, बालकों, निःशक्त व्यक्तियों एवं पशु पक्षियों पर करना प्रायः कठिन है। इस विधि में वैज्ञानिकता का पूर्णतया अभाव है। इस विधि में मन के द्वारा मन का निरीक्षण किया जाता है, जो निश्चय ही एक कठिन या आप कह सकते हैं बहुत ही दुरूह कार्य है। इस विधि द्वारा मस्तिष्क की वास्तविक दशा का ज्ञान प्राप्त करना असंभव है। अंतर्दर्शन विधि से प्राप्त सूचनाएं आत्मनिष्ठ होती हैं। शिक्षा मनोविज्ञान की दूसरी विधि के अंतर्गत अब मैं आपके समक्ष बहिर्दर्शन विधि पर चर्चा करूंगा। इस विधि का प्रतिपादन जॉन we Watson द्वारा किया गया था। मनोविज्ञान के अंतर्गत किसी दूसरे व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन अवलोकन के माध्यम से जब किया जाता है तो वह बहिर्दर्शन कहलाता है। बहिर्दर्शन विधि की प्रमुख विशेषता है कि इसमें निरीक्षण एवं परीक्षण दोनों विधियों को अपनाया जाता है। इस विधि के अंतर्गत हम व्यक्ति के व्यवहार, आचरण, क्रियाओं, प्रतिक्रियाओं, उसके मानसिक एवं शारीरिक हाव-भाव का अध्ययन निरीक्षण एवं परीक्षण विधि से करने का प्रयास करते हैं। यह बहुत सरल विधि है। कोई व्यक्ति थोड़े से परीक्षण से ही इसके प्रयोग में कुशलता प्राप्त कर सकता है। इस विधि की क्या विशेषताएं हैं, अब हम इस पर बिंदुवार चर्चा करेंगे। नंबर वन, इस विधि का प्रयोग शिशुओं, बालकों, किशोरों, प्रौढ़ों आदि पर किया जा सकता है। इस विधि की दूसरी विशेषता अचेतन, अर्धचेतन एवं विक्षिप्त मानसिक अवस्थाओं में किए जाने वाले व्यवहारों का अध्ययन बहिर्दर्शन विधि से किया जा सकता है। इस विधि के माध्यम से एक साथ कई व्यक्तियों के व्यवहार का पता अवलोकन के माध्यम से लगाया जा सकता है। संख्यात्मक परिणाम प्राप्त होने के कारण उनका सांख्यिकी विश्लेषण किया जा सकता है। अंतर्दर्शन विधि की अपेक्षा इसमें वैज्ञानिकता अधिक है। इस विधि से प्राप्त परिणाम यथार्थ होते हैं। इस विधि की विशेषता के अतिरिक्त इसकी क्या-क्या सीमाएं हैं, इस पर अब हम चर्चा करेंगे। इस विधि में प्रयोज्य पहले से तैयार हो जाता है और स्वाभाविक व्यवहार को छिपा लेता है। बहिर्दर्शन विधि में अवलोकनकर्ता एक साथ कार्य करने पड़ते हैं। व्यवहार का अवलोकन करना कठिन कार्य है। लिंग क्रियाओं से संबंधित गोपनीय प्रकृति के व्यवहार आदि का अवलोकन इस विधि के द्वारा संभव नहीं हो पाता।
क्योंकि इस पर लोग प्रतिक्रिया देने से बचते हैं। इस विधि के प्रयोग हेतु योग्य प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। इस विधि के प्रयोग में समय और श्रम अधिक लगता है। शिक्षा मनोविज्ञान के महत्वपूर्ण विधियों में से प्रमुख विधि प्रयोगात्मक विधि के संबंध में अब हम चर्चा करेंगे। प्रयोगात्मक विधि के अंतर्गत जब कोई व्यक्ति ऐसा कार्य करता है जो उसके नियंत्रण में संपन्न होता है तो निश्चित ही उसे अपनी सीमा में बांधने का प्रयास करता है। प्रयोगकर्ता परिस्थितियों को नियंत्रित करता है, तत्पश्चात उद्दीपक प्रस्तुत करता है तथा उससे व्यक्ति के व्यवहार में होने वाले परिवर्तनों का निरीक्षण करता है। प्रयोगात्मक विधि एक वैज्ञानिक विधि है, जिसके कारण इसे विश्वसनीय व वैध माना जाता है। इस विधि में प्रयोगकर्ता परिस्थितियों पर नियंत्रण कर व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करता है। आज के वर्तमान परिवेश में शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में प्रयोगात्मक विधि का प्रयोग अधिक से अधिक हो रहा है। इस विधि के उचित प्रयोग हेतु इसमें निम्नलिखित बातों का महत्व होता है। नंबर फर्स्ट, प्रयोगात्मक विधि में जिन बातों का महत्व है, सर्वप्रथम चरों की पहचान करना। नंबर सेकंड, चरों को परिभाषित करना। नंबर थर्ड, चरों को नियंत्रित करना। इसके अतिरिक्त प्रयोग के दौरान पांच प्रकार के चरों का वर्णन मिलता है। पहला, निराश्रित चर, दूसरा, आश्रित चर, तीसरा, परनियामक चर, चौथा, नियंत्रित चर, लास्टली मध्यवर्ती चर। प्रयोगात्मक विधि के अंतर्गत कौन-कौन से सोपान समाहित हैं उस पर चर्चा करेंगे, या कह सकते हैं प्रयोगात्मक विधि के सोपान। नंबर वन, अध्ययन समस्या। नंबर दो, परिकल्पना निर्माण। नंबर तीन, प्रयोग अभिकल्प। नंबर चार, प्रतिदर्श चयन। नंबर पाँच, प्रयोग एवं आंकड़ों का संकलन। नंबर छः, आंकड़ों का विश्लेषण व परिणाम और लास्ट परिणामों का सामान्यीकरण। तो प्रयोगात्मक विधि की क्या विशेषताएं हैं, इस पर अब हम चर्चा करते हैं। इसकी विशेषता के अंतर्गत कहा जा सकता है कि प्रयोगात्मक विधि पूर्णतया वैज्ञानिक विधि है। प्रयोगात्मक विधि द्वारा प्राप्त परिणामों में वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता तथा वैधता होती है। इस विधि के प्रयोग से शिक्षा संबंधी समस्याओं का समाधान आसानी के साथ किया जा सकता है। यह विधि पशुओं पर प्रयोग करके प्राप्त परिणामों का प्रयोग मनुष्यों पर किया जाता है। आप कह सकते हैं कि सर्वप्रथम पशुओं पर प्रयोग किए जाते हैं, तत्पश्चात प्रयोग मनुष्यों पर किए जाते हैं। इस विधि की प्रमुख विशेषता के अंतर्गत आप कह सकते हैं कि इस विधि में परिस्थितियों पर मनोवैज्ञानिक का पूर्ण नियंत्रण होता है। इससे आशा यह है कि जो इस विधि को अपना रहा है, प्रयोग कर रहा है, उसका संपूर्ण नियंत्रण होता है। विशेषताओं के बाद इस विधि की क्या सीमाएं हैं, या आप कह सकते हैं कि इस विधि के प्रयोग से क्या-क्या कमियां परिलक्षित होती हैं, उस पर अब हम पॉइंट वाइज पॉइंट चर्चा करेंगे। नंबर एक, प्रयोग के लिए कितनी भी सावधानी से परिस्थितियों का निर्माण किया जाए, परंतु फिर भी उसमें कृत्रिमता का आ जाना स्वाभाविक है। प्रयोग के लिए इस विधि के माध्यम से बालकों में डर, भय, क्रोध आदि परिस्थितियों का निर्माण करना असंभव होता है। इस विधि के माध्यम से व्यक्ति को नियंत्रित परिस्थिति में कार्य करना होता है, जिसके कारण प्रयोगकर्ता का प्रयोग के प्रति लगाव नहीं हो पाता। प्रयोग के दौरान व्यक्ति को बाह्य एवं आंतरिक कारण भी प्रभावित करते हैं। बाह्य कारण पर नियंत्रण संभव है, परंतु आंतरिक परिस्थितियों पर नियंत्रण संभव नहीं हो पाता है। पशुओं पर किए गए प्रयोग से जो परिणाम प्राप्त होते हैं, जरूरी नहीं कि वैसे ही परिणाम मनुष्यों के ऊपर भी लागू हो। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रमुख विधियों में अंतर्दर्शन विधि, बहिर्दर्शन विधि, प्रयोगात्मक विधि पर चर्चा के पश्चात अब हम शिक्षा मनोविज्ञान की एक अन्य विधि व्यक्ति इतिहास विधि पर चर्चा करेंगे। अध्ययन के समय मनोवैज्ञानिक का समाज में रहने वाले अनेक प्रकार के व्यक्तियों से सामना करना पड़ता है।
एक व्यक्ति का स्वभाव दूसरे व्यक्ति से उसकी शिक्षा के कारण भिन्न हो जाता है। विद्यालय में कई प्रकार के झगड़ालू, समाज विरोधी कार्य करने वाले छात्र होते हैं। मनोवैज्ञानिकों का कथन है कि व्यक्ति का भौतिक, पारिवारिक और सामाजिक वातावरण उनमें मानसिक असंतुलन पैदा कर देता है और व्यक्ति अवांछनीय व्यवहार करने लगता है। इसका कारण जानने के लिए व्यक्ति से पूर्व इतिहास से सहायता ली जाती है। कह सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति के विषय में यदि जानकारी प्राप्त करनी हो तो इसका इतिहास क्या रहा, उसके संबंध में सर्वप्रथम जानकारी प्राप्त करना नितांत आवश्यक है। इसके संबंध में क्रो एंड क्रो महोदय ने अपना मत व्यक्त किया कि जीवन इतिहास विधि का मुख्य उद्देश्य किसी कारण का निदान करना है। इस विधि की क्या विशेषताएं हैं, अब इस पर हम क्रमवार चर्चा करेंगे। विशेषता के रूप में इसकी नंबर वन विशेषता, उपचारात्मक परामर्श व निर्देशन की दृष्टि से यह विधि सर्वोत्तम है। मंदबुद्धि, पिछड़े बालक तथा मानसिक विकारग्रस्त बालकों का अध्ययन एवं उपचार करने में यह विधि उपयोगी है। इस विधि में स्रोतों के संकलन से प्राप्त परिणाम विश्वसनीय होते हैं। यह विधि निदानात्मक एवं उपचारात्मक शिक्षण की उपयोगी विधि है। इसकी अगली विशेषता, मनोविश्लेषण एवं अन्य विधियों के साथ प्रयोग किए जाने पर इस विधि से प्राप्त परिणाम सार्थक होते हैं। विशेषताओं के साथ साथ इस विधि की क्या सीमाएं हैं, इसमें क्या कमियां हैं, इसको भी जान लेना उपयुक्त होगा। तो सीमाओं के अंतर्गत इसकी प्रथम सीमा, इस विधि में धन, समय एवं श्रम अधिक लगता है। इस विधि का प्रयोग केवल विशेषज्ञों द्वारा किया जा सकता है, सामान्य आदमी इस पर प्रयोग नहीं कर सकता। इस विधि में प्राप्त सूचनाओं, तथ्यों की व्याख्या करते समय विशेषज्ञों में प्रायः मत विभिन्नता आ जाती है। इसकी लास्ट कमी, इस विधि से तथ्यों को एकत्र करते समय बालक के मित्रगण उससे संबंधित सूचनाओं एवं विशिष्ट तथ्यों को छिपा लेते हैं, तो ऐसी स्थिति में प्राप्त निष्कर्ष भ्रमपूर्ण एवं संदिग्ध हो जाते हैं। आज के इस इकाई के अंतर्गत मैंने इन चार विधियों पर चर्चा की। निसंदेह इसकी जो और विधियां बची हुई हैं मैं आपको अगले लेक्चर के माध्यम से बताने का प्रयास करूंगा। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज एमए EDUCATION के जो शिक्षार्थी इस वीडियो लेक्चर को देख रहे हैं, तो शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रमुख विधियों में कौन-कौन सी सी विधियां उपयुक्त हैं, उस पर मैंने प्रकाश डाला। निसंदेह मेरे इन लेक्चर से आप लाभान्वित होंगे, पर किसी भी प्रकार की कठिनाई या समस्या उत्पन्न होने की दशा में मैं Dr. Girish Kumar Dwivedi, सहायक आचार्य शिक्षा विद्या शाखा में कार्यरत हूँ। आप किसी भी समय वर्किंग डे में प्रत्यक्ष रूप से विश्वविद्यालय में आकर अपनी समस्या का निदान प्राप्त कर सकते हैं या चैट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से आप अपनी समस्या को भेज सकते हैं। निसंदेह समय प्राप्त होने पर मैं आपकी समस्या का निदान करने का प्रयास करूंगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।